C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरपस्तुत है कक्षा 5 की पाठ्टे पुस्तक हमारे आसपास का चठा पाठ बूंद बूंद दरिया दरिया प्रेश्ट 51 बात पुरानी यह है 650 साल पुराना घरसी सर, सर यानी तालाब इसे जैसलमेर के राजा घरसी ने लोगों के साथ मिलकर बनवाया था इसके दूनों तरफ पक्के घाट, सजे हुए बरामदे, कमरे, बड़े हौल और ना जाने क्या-क्या था यहां लोग मिलते जुलते थे, जलसे होते थे और गाने बजाने का प्रोग्राम भी होता था इसके घाट पर बनाएगा स्कूल में आस-पास के बच्चे पढ़ने आते थे सभी इस बात का ध्यान रखते थे कि तलाब गंदा ना हो और सफाई में भी हाथ बटाते थे मीलों तक फैले इस घरसी सर में बारिश का पानी इकठा होता था तलाब इस तरह बनाया गया था कि जब वह पानी से भर जाता तब बाकी पानी बह कर नीचे बने हुए तलाब में चला जाता जब वह भी लबालब भर जाता तो पानी तीसरे तलाब में चला जाता इस तरह नौ तलाब एक दूसरे से आपस में जुड़े थे पूरे साल पानी की कोई परिशानी नहीं होती थी पर आज घरसी सर जैसे उजड़ सा गया है नौ तालाबों के रास्ते में मकान और कॉलनिया बन गई है यहां इकठा होने वाला पानी अब तालाब की तरफ ना जाकर बेकार बह जाता है प्रिश्ट बावन हजार से भी ज्यादा साल पहले एक यात्री भारत आये इनका नाम था अल बिरुनी अल बिरुनी जिस देश से आये थे उसे आजकल उस्बेकिस्तान कहते हैं अल बिरुनी ने बहुत ही बारीकी से चीजों और जगहों को देखा और उनके बारे में लिखा खास तोर से वे जो उन्हें अपने देश से अलग लगें चलो देखें कि अल बिरुनी उस समय के तालाबों के बारे में क्या लिखते हैं उन्होंने लिखा है यहां के लोग तालाब बनाने में तो माहिर हैं अगर हमारे देश के लोग इन्हें देखेंगे तो हैरान ही रह जाएंगे बहुत बड़े बड़े भारी पत्थरों को लोहे के कुंडों और सरियों से जोड़ कर तालाप के चारों तरफ चबूत्रे बनाई जाते हैं इन चबूत्रों के बीच में उपर से नीचे जाती हुई सीड़ियों की लंबी कतारे होती हैं लोगों के उतरने चड़ने के रास्ते अलग-अलग होते हैं यहां कभी भीड लगने से परिशानी नहीं होती तो ये लिखा था अलबिरूनी ने आज इतिहास पढ़ने वाले लोगों को अलबिरूनी की किताबों से उस जमाने के बारे में बहुत कुछ पता चलता है यहां एक डाक्ट टिकेट का चितर है जो 1973 में छपा था जब अलबिरूनी के जन्म के हजार साल पूरे हुए थे देखो और पता करो अपने स्कूल के आसपास के इलाके को देखो क्या वहां कच्चा मैदान, पक्की सीमेंट से बनी सड़कें, नालियां आदी हैं? इलाका किस तरह का है? जैसे धलान वाला, पत्रीला या किसी तरह का? तुम्हें क्या लगता है? बारिश का पानी बह कर कहां कहां जाता होगा? जैसे जमीन में, नालियों में, पाइपों में, गड़ों में, आदे बूंद बूंद की कीमत राजिस्थान में जैसल मेर के अलावा, बहुत से ऐसे इलाके हैं, जहां साल में बहुत ही कम दिन बारिश होती है यहां की नदियों में भी, साल में कई महिने पानी नहीं रहता प्रिष्ट तरेपन सोचो, ऐसे में भी यहां के ज्यादतर गामों में, पानी की कमी क्यों नहीं थी? लोग बारिश की हर भूंद की कीमत जो जानते थे पानी को इकठा करने के लिए तालाब और जोहर बनवाई जाते यह एक सांजी, यानि सबकी जरूरत थी इसलिए इंतिजाम में भी सभी जुले रहते, चाहे वैपारी हूं या मजदूर तालाब में से कुछ पानी जमीन सोख लेती और इस तरह जमीन से आसपास के कुऊं और बावणियों में भी पानी पहुँच जाता आसपास की जमीन भी नम और उपजाओ हो जाती घर घर में भी बारिश का पानी इकठा करने का इंतिजाम होता यहाँ एक चित्र दिया गया है उसे देख कर बताना है कि छट पर बरसने वाला पानी जमीन के नीचे बने टैंक में कैसे पहुँचेगा तुमने क्या कभी बावणि देखी है? यहाँ एक बावणि का चित्र है चित्र को देख कर अंदाजा लगाया जा सकता है कि सीड़ियां जमीन के नीचे कई मंजिल तक जा रही है पानी उपर से खीचने की बजाए लोग खुद पानी तक पहुँच सकते थे इसलिए कुछ लोग इसे सीड़ी दार कुवा भी कहते हैं पुरानी जमाने में लोग काफिले बना कर लंबे सफर करते थे अकसर लोगों का मानना था कि प्यासे यात्रियों को पानी पिलाना बहुत अच्छा काम है इसलिए कई जगा बहुत ही सुन्दर बावणियां बनाई गई थी प्रिष्ट चववन पानी से जुड़े रिवाज आज भी कहीं कहीं कई सो साल पुराने पानी के स्रोत हैं जैसे बावडी, तालाब, नौला, धारा, आदे जिनसे लोगों की पानी की जरूरत पूरी होती है यहां उत्तराखंड का एक फोटो दिया गया है पानी से जुड़े हैं कई रिवाज त्योहार और जश्न कई जगा तो आज भी बारिश से तालाब भरने की खुशी में आसपास मेले का महौल हो जाता है यह उत्तराखंड की एक दुलन है जो ब्याह के बाद नए गाउं में आई है वह जर्ने या तालाब पर जाकर सिर जुगाती है आज शेहरों में इस रिवाज का एक मज़िदार रूप दिखता है दुलन घर ही में किसी नल के पास जाकर पूजा करती है पानी से ही तो जिन्देगी जुड़ी है ना क्या तुम्हारे यहाँ पानी के लिए कुछ खास बरतन इस्तेमाल होते है यहाँ देखो इस सुन्दर कुंडों वाले तावे के बरतन में पानी भरा जा रहा है दूसरे चित्र में चमकदार पीला पीतल का घड़ा है पानी भरने की जगह सुन्दर मूर्तियां भी बनाई गई है क्या तुमने कभी पानी की जगह पर कोई सुन्दर इमारत बनी देखी है? कहाँ? पता करो क्या तुम्हारे घर या स्कूल के आसपास तालाब, कुआ या बावडी बनी है? उसे देखने जाओ और पता भी करो यहे कितना पुराना है? किसने बनवाया होगा? इसके आसपास किस तरह की इमारत बनी है? पानी साफ है या नहीं? क्या इसकी सफाई होती है? यहाँ से कौन-कौन पानी भरते हैं? क्या कभी यहां कोई त्योहार मनाया जाता है पानी कहीं सूख तो नहीं गया प्रेश्ट चपपन जरा सोचो 1986 में जोधपुर और आसपास के इलाखों में जब सूखा पड़ा था तब भूली बिसरी बावडियों को एक बार फिर से याद किया गया मुहले की लोगों ने मिल जूलकर बावडी में से 200 ट्रक से भी ज्यादा कूडा निकाला बावडी ने फिर से प्यासे शहर को पानी पिलाया इसके लिए चंदा भी मुहले वालों नहीं दिया कुछ साल बाद फिर से अच्छी बारिश होई और पानी की परिशानी कम हुई पर अब फिर से बावडी को भुला दिया गया है चर्चा करो पुनीता के मुहले में दो पुराने कुएं हैं उसकी दादी बताती हैं कि लगभग 15-20 साल पहले तक उनमें पानी था क्या कुएं सूखने की कुछ बज़ा ये हो सकती हैं चर्चा करो कई जगा मोटर लगा कर जमीन का पानी निकाला जा रहा है तालाब जिनमें बारिश का पानी इकठा होता था अब नहीं रहे पेड़ों के आसपास और पार्क में भी जमीन को सीमेंट से पक्का कर दिया गया है क्या तुम कोई और वज़ा भी सुझा सकते हो हाल की बात आज लोग पानी का इंतजाम किस-किस तरह से करते हैं चर्चा करो तुम्हारे यहां जिस तरह पानी आता है उस पर सही का निशान लगाओ अगर किसी अलग तरीके से आता है तो अलग से कौपी में लिखो प्रिष्ठ 57 एक बच्चे ने कहा हमारे महले में दिन में दो बार जल बोड का टैंक कराता है पानी के लिए लंबी लाइन लगती है और रोज छगड़े होते हैं एक बच्ची ने बोला हम कुएं से पानी भरते हैं पास के कुएं एक साल पहले सूख गए अब काफी दूर चल कर जाना पड़ता है कई कुओं पर तो जात के नाम पर पानी लेने भी नहीं देते एक बच्ची बोली मेरे यहां दिन में आधे घंटे के लिए पानी आता है हम लोग दिन भर के इस्तिमाल के लिए टंकी में पानी भर कर रखते हैं एक बच्ची बोली हमारे यहाँ तो दिन भर नल में पानी आता है एक बच्चा बोला मेरे यहाँ हैंड पंप लगा है लेकिन उसका पानी काफी खा रहा है पीने के लिए तो पानी खरीदना ही पड़ता है एक और बच्चा बोला हमने जल बोर्ड के पाइप में टुलू पंप लगाया है कोई परिशानी नहीं एक और बच्चा बोला हमारे घर में बोरिंग के पाइप में मोटर लगी है लेकिन बिजली ही नहीं होती, तो क्या करें? एक बच्ची बोली हम नहर से ही पानी भरते हैं प्रिश्ट अठावन चर्चा करो जिन्दगी का हक तो सभी का है फिर जीने के लिए या पीने भर के लिए पानी मिल जाए क्या यह हक हर एक को मिल रहा है? ऐसा क्यों है कि कुछ लोगों को तो खरीद कर ही पानी पीना पड़ता है? प्रित्वी पर तो पानी सभी का है सांजा है कुछ लोग गहरा बोरिंग करके जमीन के नीजे से ज्यादा पानी खींच लेते हैं यह कहां तक सही है? तुमने क्या ऐसा कहीं देखा है? कुछ लोगों को जल बोर्ड के पाइप में टुल्लू पंप क्यों लगाना पड़ रहा होगा? इससे दूसरे लोगों को क्या परिशानी हो रही होगी? तुम्हारा क्या कुछ ऐसा अनुभव है? पानी के बिल को देख कर बताओ ये बिल कौन से दफ्तर से आया है? तुम्हारे यहां अगर बिल आता है, तो कहां से आता है? इस बिल में दिल्ली जल बोर्ड के नीचे दिल्ली सरकार क्यों लिखा होता है? बिल किसके नाम से है? कितने महिनों के कितने पैसे देने पड़ रहे हैं? क्या तुम्हारे यहाँ पानी के पैसे चुकाने पड़ते हैं? क्या तुम्हारे यहाँ अलग-अलग इलाकों में पानी का रेट अलग है? बड़ों से पता करो प्रिष्ट 69 यह मुम्किन है आज कई संस्थाएं पानी के इंतिजाम में लगी हैं वे लोग बुज़ूर्गों से मिलकर यह चानने की कोशिश करते हैं कि उनके जमाने में पानी का इंतिजाम किस तरह का था? वे पुराने तलाबों की मरमत करते हैं और नई तलाब भी बनाते हैं चलो देखें कि तरुण भारत संग नाम की एक संस्था ने दड़की माई की मदद कैसे की? यहां दड़की माई का चितर है यह हैं दड़की माई राजिस्थान के अलवर जिले के एक गाउं में रहती हैं इस गाउं की औरतों का पूरा समय घर के कामों और जानवरों की देखभाल में चला जाता था कभी-कभी तो जानवरों के लिए कुउं से पानी खीचने में पूरी रात लग जाती थी जब गर्मियों में कुउं सूख जाते तो गाउं छोड़ना पड़ता दड़की माई ने पहल की और लोगों ने संस्था के साथ मिलकर तालाब बना लिया जानवरों के चारे पानी की परिशानी कम हुई और ज्यादा दूद मिलने लगा लोगों की कमाई भी बड़ी है वे लोग अब दूद का माबा बना कर भी बेचते हैं तुमने इस तरह की क्या कोई ख़बर पड़ी है लोगों ने मिलकर पानी की परिशानी को कैसे दूर किया क्या किसी पुराने तालाब या बावडी को फिर ठीक करके इस्तेमाल किया हम क्या समझे पोस्चर बनाओ पृत्वी पर पानी सभी का है साजह है कुछ और ऐसे ही नारे सोचो और साथ ही चित्र भी बनाकर अपना एक सुन्दर पोस्चर बनाओ एक पानी का बिल लाओ उसे देख कर बताओ ये बिल किस तारीख से किस तारीख तक का है इस बिल के लिए कितने पैसे भरनने पड़ेंगे इसके अलावा बिल में और क्या-क्या देख पा रहे हो जैसे मरम्मत, तूट-फूट, आदी पर हुआ खर्च बूंद-बूंद, धरिया-धरिया अभी आप सुन रहे थे कक्षा पांच की पाठे पुस्तक का ये छटा पाठ प्रस्तुती, CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत